Hello friends, welcome to my channel health food travel cafe. दोस्तों, आज हम एक स्वीट डिश बनाएंगे जो बिल्कुल सिंपल होगा, इजी भी होगा और खाने में यम्मी भी होगा। आप सभी जानते हैं कि जैसे पुराने समय में हमारी दादी, नानी, माँ ये सिंपल सी रेसिपी बनाती थी जो हम लोगों को बहुत पसंद होता था। जब एक टाइम में लोग स्वीट्स कम खाते थे और घर की बनी चीजें ज्यादा खाते थे। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। ये एक सिंपल रेसिपी है आटे का halwa, जो मैं ब्रेकफास्ट में अपने घर के लिए बना रही हूँ। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। आटे का halwa बनाने के लिए हमने एक कटोरी atta लिया है, उसमें ये चीनी लिया हुआ है। चीनी मैंने आधा कटोरी लगभग लिया है, आधा कटोरी से कम है थोड़ा ये, क्योंकि मैं इसमें CondensedMilk का यूज़ कर रही हूँ। ये CondensedMilk है तीन बड़े चम्मच, इसमें मैंने पानी डाल दिया हुआ है, इसे डाइल्यूट करके मैं यूज़ करूँगी। इसके साथ ये आलमंड, इसको भी मैंने पीस लिया है, इलायची पाउडर और ये हमारा घी। सबसे पहले कढ़ाई में हमारा कढ़ाई हमारा गर्म हो रहा है, हम इसमें डालेंगे लगभग तीन चम्मच घी और ये घी हमारा गर्म हो चुका है। इसमें हम डालेंगे atta. इस atta को अच्छे से थोड़ा लाल होने तक इसे भून लेना है। Atta हमारा लगभग मैं भून रही हूँ। इसी बीच में हम एक पैन में डाल लेंगे थोड़ा सा पानी, लगभग क्वार्टर साइज का पा, कप का पानी, और इसमें हम डालेंगे ये चीनी। चीनी को हमें लगभग इसका ये चाशनी तक इसकी तैयार कर लेनी है और तब तक हम आटे को अपना भूनते रहेंगे। हमारी चाशनी भी रेडी हो जाएगी तब तक।
अब इसमें डालेंगे हम इलायची पाउडर और ये जो हमने आलमंड रखा हुआ था ये भी इसको इसमें डाल देंगे। ये हमारा अच्छे से लाल हो चुका है Atta. अब इसमें हम मिला देंगे अपना ये चाशनी जो हमारा रेडी हो चुका है। इसे ज़्यादा गीला, हमें चाशनी को ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, इसे बस चीनी घुलने तक इसे बना लेना है और इस तरह हम इसे कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे। इसी के साथ इसमें ये CondensedMilk का जो मैंने पानी बना के रखा था ये भी इसमें डाल देंगे। इसे कंटिन्यूसली चलाते रहना है ताकि इसका लम्स निकल जाए धीरे से। ये हमारा अच्छे से अब पक चुका है। इसमें हम थोड़ा सा एक चम्मच लगभग घी डालेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए कितनी अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। ये बिल्कुल एक एकदम पुराने समय की रेसिपी है और ये अभी तक चल रही है, लोगों का ऑल टाइम फेवरेट है। कई बार ये Prasad में भी यूज़ होता है। तो आप इस गरम गरम इस आटे के Halwa को एंजॉय करें क्योंकि हमारा रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स हमारा ये Halwa रेडी है। Dakshit, do you like halwa?
I love halwa very much. अरे वाह, इसमें तो स्माइली भी है।
तो चलो इसे खाते हैं।
हाँ।